एक महिला आपने तीन बच्चों के साथ पोखर में डूबी मामला कांटी थाना छितर के शापूर पंजयत के सहवासपूर गाउं का है बताया जाला है कि घटना स्थल पर महिला वब उसके बच्चे के पैर के चपल और एक घास की टोकडी भी परी हुई है वई घटना के बाद घटना स्थल पर अस्थानिये लोगों की काफी भीर उमर परी है एक पुरे गाउं में शोक का मोखौल है पोखर में डूवी महिला के पैचान रीमा देवी उम्र लगभग 30 वर्ष पती भीमरजक बची के पैचान रिचा कुमारी उम्र लगभग 6 वर्ष रादिका कुमारी उम्र लगभग 4 वर्ष प्रिती कुमारी ओर्फ रोशने उम्र लगभग 2 वर्ष सभी पिताब भीमरजक के ग्राम स्वाबाजपुर कांडी थाना च्छित्र के शापुर पंचायत जिलामो जफर पुर निवासी के रूप में हुई है अचानक इतने बरी घटने अधर कुछ नहीं हुआ जोगरो लराई नहीं हुआ पुछ गरोगारी नहीं हुआ जर कहें जागया नाया है कि इतने मज़े घर से निकले थे निकले होगा चार के करिम में फिर उसका बाद हम चल गए रासन पानी लाने के लिए चावा लुबली सब ले आए हम उसका पर टूटा हूँ आते थोड़ा चलते हैं तो 5 मिनेट रेष्टे लेगे ना चलेंगे हाथ दुखा जाता है मुहां से आए उसका बाद मनिये नहीं यानि कि आधा पहुण घंटा यानि कि छो सारे छो से कि खोजिना हम लोगे स्टाइट किये नहीं पता लागा तो फिर आठ नौ बजे करिम में सब ठीटो चुचले के सब खोजा खुब तब पता लागा तो एको बेटी मिला फोटकी किता जो कहा हो पापा देखा ही हम कपरा नया पेंग लिया हो कितना बचा है आपको तीन होता तीन के साथ घटना हो गए है जी है झाल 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 झाल